आगरा में ताजमहल सहित अन्य स्मारकों पर आने वाले पर्यटकों की स्क्रीनिंग की जाएगी। यही नहीं, शहर के होटलों में ठहरने वाले लोगों को कोविड जांच की जाएगी। रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट और बस स्टैंड पर स्वास्थ्य विभाग की टीम तैनात कर दी गई है। कोविड प्रभावित देशों से लौटने वालों पर निगरानी रखी जाएगी।
आगरा में ताजमहल सहित अन्य स्मारकों पर आने वाले पर्यटकों की स्क्रीनिंग की जाएगी। यही नहीं, शहर के होटलों में ठहरने वाले लोगों की कोविड जांच की जाएगी। रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट और बस स्टैंड पर स्वास्थ्य विभाग की टीम तैनात कर दी गई है। कोविड प्रभावित देशों से लौटने वालों पर निगरानी रखी जाएगी। सीएमओ डॉक्टर अरुण कुमार श्रीवास्तव का कहना है कि लोगों को आगाह कर दिया गया है कि खांसी, जुकाम, बुखार होने पर तत्काल जांच कराएं। जिला अस्पताल और एसएन मेडिकल कॉलेज में कोविड मरीजों की भर्ती के लिए तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए सतर्कता बढ़ा दी गई है। चीन, ब्राजील, अमेरिका, जापान समेत कोविड संक्रमित देशों से आने वाले सैलानियों की स्क्रीनिंग की जा रही है। होटल प्रबंधन को आगाह कर दिया गया है कि वे अपने होटलों में ठहराने से पहले उनकी कोविड जांच की रिपोर्ट अवश्य देख लें। इसके अलावा जिनके पास रिपोर्ट नहीं है, उनकी जांच कराएं। सीएमओ डॉक्टर अरुण श्रीवास्तव ने बताया कि कोविड प्रभावित देशों से लौटने वाले पर्यटकों पर निगरानी बढ़ा दी गई है। उन्हें 12 से 14 दिनों तक होम आइसोलेशन में रखा जाएगा। संक्रमित को एसएन मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया जाएगा। उन्होंने बताया कि फिलहाल आगरा में कोविड का कोई मरीज सक्रिय नहीं है। सी न्यूज के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।